Hello everyone, welcome to Capituts, the capital of learning. आज के सेशन के अंदर हम लोग गाइस आपके upcoming examination IBPS RRB PO mains के एग्जामिनेशन के लिए कंप्यूटर अवेयरनेस इस सब्जेक्ट से टॉप 40 जो प्रीवियसली क्वेश्चंस पूछे गए थे गाइस इन 2023 वो हम लोग डिस्कस करने वाले गाइस। काफ़ी बेहतरीन और इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाले हैं आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए। आईबीपीएस इसी तरीके से क्वेश्चंस पूछता है गाइस, ये आपको ध्यान में रखना होगा और उसी तरीके से आपकी प्रिपरेशन करनी होगी। अगर आप चाहते हो 40 ऑन 40 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना तो उसको किस तरीके से टैकल किया जाए, किस तरीके से क्वेश्चन कौन से कौन से सब्जेक्ट से आपको पूछे जाते हैं, ये सारी चीज़ें आपको मैं आज के सेशन के अंदर बताने वाला हूँ गाइस। बट बिफोर that अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा, सो that आपको time to time important update आपको मिलते रहेगा। इस काफ़ी इंटरेस्टिंग और कॉम्प्रहेंसिव सेशन हम लोग आपके लिए प्रोवाइड करते रहते हैं, सो that आपको कंप्यूटर अवेयरनेस इस टॉपिक से काफ़ी अच्छी तरीके से स्कोर अप मिल जाए आपके एग्जामिनेशन में। सेशन को शुरू करते गए। अगर आपको ने ये प्रीवियस सेशन आपने नहीं देखे होंगे तो इसकी जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, सारे सेशन आपको जाके देखने हैं। स्पेसिफिकली आपको ये चीज़ रिकमेंड करूंगा एमएस ऑफिस का, जहाँ से आपको minimum five to ten question examination में पूछे जाते हैं। ओके, तो ये सेशन जरूर जाके देखिएगा। सभी के लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, या फिर आप वीडियोस के सेक्शन में जाके भी इसको आप देख सकते हो, ठीक है। एंड इसी के साथ आपको जो है जून के current affairs, upcoming July, August and September के जो आने वाले करंट अफेयर्स उसको भी आपको वॉच करना होगा गाइस। एंड रिसेंटली जो कंप्यूटर अवेयरनेस के सेशन हमने प्रोवाइड किए थे इसको भी आपको जाके देखना होगा। अगर आपको प्रिंटेबल ई बुक चाहिए करंट अफेयर्स की तो आपको हमारे Capituts के एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके ई बुक से ई बुक के सेक्शन में आपको जाके विजिट करके इस प्रिंटेबल ई बुक को भी आपको ज्वाइन करके रीड करना होगा। एंड अगर आपको टेस्ट पास ज्वाइन करनी होगी फॉर एनुअल सब्सक्रिप्शन तो आप सिर्फ थर्टी नाइन रुपीज़ में पूरे साल भर के लिए इस टेस्ट पास को ज्वाइन कर सकते हो बिना किसी देरी के। अभी हम लोग सबसे पहले तो क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। आपको चीज़ बताने वाला हूँ कौन से कौन से क्वेश्चन प्रीवियसली 2023 में, ठीक है, आपको पूछे गए थे आरआरबी पीओ मेंस के एग्जामिनेशन के लिए। देखिएगा, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास में एमएस वर्ड में हेडर एंड फुटर ऑप्शन कौन से टैब में आते हैं। मैंने आपको बहुत बार कहा कह, कह चुका गाइस कि आपको ये देखेगा। सबसे पहले तो ये सेशन तो ये सेशन होने के बाद आपको ये सेशन देखना है, टॉप 50 क्वेश्चंस ऑन एमएस ऑफिस, जिसके अंदर हमने वर्ड, पावर पॉइंट और एक्सेल तीनों चीज़ें कवर अप की है, ठीक है। तो उसमें सारे चीज़ें आपको ये क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो जो हेडर एंड फुटर ऑप्शन आता है कौन से टैब में आता है, तो वो टैब में आता है हमारा इंसर्ट टैब। आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपके अगर आपके पास अगर लैपटॉप या फिर पीसी होगा तो आपको वर्ड, पावर पॉइंट और एक्सेल के अंदर जो भी टैब्स रहते हैं, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं रिबन्स, उस टैब के अंदर कौन से कौन से ग्रुप्स रहते हैं इसके आपको एक बार अवेयरनेस पता होनी चाहिए। जैसे कि हमने देखा इंसर्ट टैब के अंदर जो हेडर और फुटर रहता है, ठीक है, इसका ग्रुप है अवेलेबल रहता है, ये रहता है हमारे प्रेजेंट इंसर्ट टैब के अंदर, इसलिए इसका करेक्ट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी। आपको मैंने बार बार कह चुका गाइस, जो हमारा वर्ड फर्स्ट टाइम अगर आप ओपन करते हो, ठीक है, कोई भी नया blank document first time open करते हो तो उसका नाम क्या आता है, डॉक्यूमेंट वन, ये इसका नाम रहता है। ध्यान दीजिएगा, ये एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन के पूछता है, ठीक है। What is the default file name given to any Word document, तो उसका करेक्ट आंसर होगा हमारा डॉक्यूमेंट वन। क्लियर है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते भी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारे पास में, a computer dash is a type of malware that propagates by inserting a copy of itself into a becoming part of another program. तो उसको हम लोग कहते हैं वायरस का, ठीक है। एक कंप्यूटर का जो एक वायरस रहता है, एक टाइप ऑफ मलवेयर है, ठीक है, जो उसके सेम कॉपी उसकी डुप्लीकेट करके दूसरे दूसरे प्रोग्राम में वो प्रोपोगेट करता है, जंप करता है, या फिर हम लोग उसके उसको इन्फेक्ट करता है, तो उसी को हम लोग कहते हैं वायरस। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर था। वायरस से जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे गए थे। उसके बाद हमारे पास एक नेक्स्ट क्वेश्चन है guys, which sign is used to create absolute cell reference. Very very important question, हमने प्रीवियसली काफी सारे कोर्सेज के अंदर ये क्वेश्चन पढ़ाया था गाइस, लास्ट 2023 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। इनमें से कौन सा साइन है जो हम लोग एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस को क्रिएट करने के लिए यूज करते हैं, तो वो है हमारा डॉलर गाइस, ठीक है। तो आप देखिएगा, अगर आपके पास एक्सेल के सेल रेफरेंस टाइप के आपको पता होना चाहिए, जैसे कि रिलेटिव रहा तो ए वन हम लोग लिख सकते हैं, एब्सोल्यूट इस तरीके से होता है, मिक्स्ड में डॉलर ए वन जिसमें हमारे पास में नंबर्स भी है, ठीक है, एंड सिम्बॉल्स भी होते हैं, ओके। तो ये एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस को क्रिएट करने के लिए हम लोग जो है डॉलर साइन का इस्तेमाल करते हैं। Again very very important question, इस साल भी पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए बढ़ते भी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर guys. Question is the first cell in M S Excel M S Excel address is dash, ठीक है। तो सबसे पहला सेल, अब सेल किसको कहते हैं हमारे पास में एक्सेल में आपको पता होगा वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइंस रहते हैं, ठीक है। हर एक जो हमारे पास रेक्टेंगुलर बिल्डिंग ब्लॉक रहता है इसको हम लोग कहते हैं सेल, ठीक है। जो हमारे रो रहते हैं इसको हम लोग कहते हैं रो, ठीक है, और इसको हम लोग कहते हैं कॉलम। कॉलम हमारे लेटर से डिफाइंड रहते हैं A B C D and row रहते हैं हमारे one two three four number से, ठीक है। तो इसको हम लोग कहते हैं सेल। तो ये जो हमारा फर्स्ट सेल रहेगा इसका नाम रहेगा ए वन, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर। अब देखिए हम हमने आपके लिए एग्जांपल दिया है, ये हमारा कॉलम है ए, रो है वन, हमने वन टू थ्री लिखा है, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा ए वन नाम उसका, ठीक है। तो इसका फर्स्ट सेल का जो नेम रहता है, ठीक है, एड्रेस रहता है, वो रहता है हमारा ए वन, ओके। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर guys. Question is what is what does S S D stands for. हमने सेम क्वेश्चन आपको कराया था गाइस, और दूसरे आपके आने वाले डेज के अंदर लास्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूँ, हमने क्वेश्चन सेम कराया था और सेम आपको पूछा गया था कि एसएसडी का फुल फॉर्म क्या है। उसका फुल फॉर्म होता है सॉलिड स्टेट ड्राइव। ये एक सेमीकंडक्टर बेस्ड मेमोरी चिप होती है गाइस, ठीक है। सेमीकंडक्टर किससे बनता है? सिलिकॉन या फिर जर्मेनियम से, जो लेकिन प्रेफरेबल है वो है हमारा सिलिकॉन। तो जो सिलिकॉन सेमीकंडक्टर है उससे बनी हुई, जिसमें कोई भी मूविंग पार्ट नहीं रहता है, उसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा रहती है, उसकी कॉस्ट भी ज़्यादा रहती है, ठीक है। हालांकि ये काफ़ी एज अ बूटेबल ड्राइव करके हम लोग यूज़ करते हैं आजकल रिसेंटली लैपटॉप्स में, कंप्यूटर्स के अंदर। तो यहाँ पे एसएसडी का फुल फॉर्म आपको पूछा गया था, तो फुल फॉर्म इसका solid state drive, option E इसका करेक्ट आंसर आ जाता है गाइस, ओके। इसके अंदर नैंड फ्लैश मेमोरी भी रहती है, ठीक है। इसके जो ग्रीन कलर की जो आपको शीट दिखाई दे रही है उसको हम लोग कहते हैं पीसीबी, जिसको हम लोग कहते हैं प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, और यहाँ पे सेटा का इंटरफेस भी रहता है। एक चीज़ छोटा सा टास्क देख के चल रहा होगा इस, काफ़ी आप अच्छी तरीके से टास्क को परफॉर्म कर रहे हो। साटा का फुल फॉर्म मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स उसमें पार्टिसिपेट करते हैं and I so appreciate that. Okay, I wish you good luck for your examination guys. कोई भी आपको रिक्वायरमेंट आती है तो ज़रूर मुझे बताइएगा। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को। Question is the operation of combining two cell into a single cell in Excel is referred as a dash. दो सेल को, सेल मतलब क्या होता है, एक रेक्टेंगुलर बिल्डिंग ब्लॉक। दो सेल को हमें एक, एक सेल में कन्वर्ट करना होगा तो हम लोग उसको कहते हैं मर्ज सेल। ओके, ये मर्ज सेल कहाँ पे आता है, होम टैब के अंदर रहता है गाइस, ठीक है, होम टैब के अंदर रहता है, तो ये ध्यान में रखना होगा। ओके, यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हो, ये अलाइनमेंट का जो ग्रुप है यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर, ये हमारे ऑप्शन है जिससे हम लोग दो सेल को एक सेल में कंबाइन कर सकते हैं। क्लियर है, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is in application software M S Excel there is a dash immediately below the title bar. Title bar के जस्ट नीचे जो बार रहता है उसको हम लोग कहते हैं मेन्यू बार गाइस। ये होता है हमारा टाइटल बार। ओके, इसके जस्ट नीचे जो बार रहता है उसको हम लोग कहते हैं मेन्यू बार। क्लियर है, मैं आपको थोड़ा जूम करके बताता हूँ। यहाँ पे आप कुछ इसमें ऑब्जर्वेशन कर रहे होंगे तो इसका जो टाइटल है, डिफॉल्ट टाइटल नेम जो रहता है हमारा, ठीक है, वो रहता है बुक वन। ठीक है, ये एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन सकता है गाइस, ध्यान दीजिएगा। ठीक है, जो हमारा एक्सेल का जो default title, default file name रहता है वो रहता है हमारा बुक वन। क्लियर है, जिस तरीके से हमने आपको मैंने डॉक का बताया था डॉक्यूमेंट वन करके, उस तरीके से यहाँ पे एक्सेल शीट का भी जो डिफॉल्ट फाइल नेम रहता है वो रहता है बुक वन। एग्जामिनेशन में बन सकता है डेफिनेटली। तो जो टाइटल बार के नीचे बार रहता है उसको हम लोग कहते हैं मेन्यू बार। मुझे बताइएगा स्टेटस बार कहाँ पे रहता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which of the following is correctly describes the progression and feature of LPDDR RAM generation used in a smartphone? आपने देखा होगा LPDDR RAM का इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा जो कि उसको करेक्टली डिस्क्राइब कर सकता है। तो LPDDR RAM जो है stand for low power double data rate random access memory. ठीक है, लो पावर LP मतलब होता है low power double data rate random access memory. ठीक है, रैम ये कौन सी मेमोरी रहती है गाइस, ये रहती है हमारे पास में वोलाटाइल मेमोरी। ठीक है, it is a volatile memory. अगर अपने सिस्टम को ऑफ करते हैं तो उसके अंदर का डेटा इरेज हो जाता है, जो कि ऑप्टिमाइज की जाती है ये L P D D R RAM for mobile devices for high speed data transfer and low power consumption. इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन सी। क्लियर है, बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which of the following is used as a, used for addition in M S Excel. मैंने आपको बार बार कह चुका गाइस कि आपको पाँच से दस क्वेश्चन जो है मिनिमम आपको इससे पूछे जाएंगे एम एस ऑफिस से। ठीक है, तो वो सेशन जरूर जाके देखिएगा। तो हमें एडिशन करनी होगी कोई भी नंबर्स की, तो हम लोग सम फॉर्मूला यूज करते हैं। ठीक है, सम टर्मिनोलॉजीज या फिर हम लोग कहेंगे सम फॉर्मूला का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन is इनमें से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है पूछा गया। सर्च इंजन आपको जो है रिस्पेक्टिव डिफॉल्ट आपके जो डिफॉल्ट जो आपका सर्च इंजन होता है जो आपको वेब लिंक्स है उसको सर्च करने के लिए मदद करता है। जैसे गूगल का सर्च इंजन है, ठीक है, याहू का ऐप, ठीक है, आ, या, या फिर याहू से बेटर हम लोग कहेंगे कि जो माइक्रोसॉफ्ट का है बिंग, ठीक है, तो ये क्या है सर्च इंजन है, अलग अलग सर्च इंजन होते हैं गाइस। ठीक है, और अगर हम लोग कहेंगे कि याहू का एक सर्च इंजन हो गया, ठीक है, एमएसएन का सर्च हो गया, ठीक है, ये सारे सर्च इंजन आपको एक पर्टिकुलर जो रेफरेंस जो इंटरनेट पे जुड़े हुए जो भी लिंक्स है या फिर जो भी वेबसाइट्स अवेलेबल है इसके सर्च रिजल्ट्स प्रोवाइड करते हैं, जिस तरीके से उनको इंडेक्सिंग किया जाता है। तो इनमें से कौन सा एक सर्च इंजन नहीं है, तो वो है हमारा फेसबुक मैसेंजर। तो ऑप्शन ई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस, क्योंकि ये एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। ओके, एक चीज़ आपको मैं बताना चाहता गाइस, आपके पास आप अगर हम लोग 18 से अगर काउंट करें तो आपके पास मिनिमम सिर्फ मिनिमम 10 डेज है फॉर your mains examination. लेकिन अगर आप चाहते हो कि 5-6 डेज के अंदर आपको मिनिमम 35 क्वेश्चंस को करेक्ट आंसर मार्क करना है, तो आप क्या कीजिएगा, इस हमारे कोर्स के अंदर सुपर एमसीक्यू कोर्स को थरोली रीड कीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर 15 सेशन हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं गाइस। काफ़ी comprehensive to the point session हमने प्रोवाइड किए जो कि लेटेस्ट एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस के ऊपर डेवलप है, ठीक है। इस कोर्स को जरूर जो के जो देखिएगा, I am hundred percent assuring you कि काफ़ी अच्छे तरीके से आप एग्जामिनेशन में परफॉर्म करके होंगे। इसके लिए कूपन कोड है सी ए सेवेंटी फाइव। इसको आपको लेटेस्ट पेड कोर्स के अंदर टैब जो है हमारे एप्लीकेशन के ऊपर उसको अंदर जाके ज्वाइन करना होगा। अगर आपको कोई क्वेरी आती है तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हो, ठीक है। कंटिन्यू करते हुए हमारे क्वेश्चन का क्वेश्चन है हमारे पास में, a program embedded in a semiconductor chip during a manufacture, उसको हम लोग कहते हैं फर्मवेयर गाइस। अब आप देखिए एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो रोम रहता है रीड ओनली मेमोरी, ये एक हमारी नॉन वोलेटाइल मेमोरी रहती है, it is a non volatile memory, ठीक है। इसके अंदर जब हम लोग ये जब मैन्युफैक्चर होते हैं तो उसके अंदर एक स्मॉल प्रोग्राम जो है वो इंसर्ट किया जाता है, स्मॉल प्रोग्राम डाला जाता है जिसको हम लोग कहते हैं फर्मवेयर। फर्मवेयर क्या करता है, it is a collection of permanent instruction and codes stored in a read only memory. तो जो फर्मवेयर रहता है यूजुअली प्लेस किया जाता है मैन्युफैक्चरर द्वारा to store the vital information about how computer hardware devices will communicate with each other and how programs will run on a hardware devices, ठीक है। तो जो बेसिक हार्डवेयर डिवाइसेस को रन करने के लिए जो प्रोग्राम लगता है उसको हम लोग कहते हैं फर्मवेयर। कहाँ पे इंस्टॉल्ड रहता है, अगर आपको ऐसा क्वेश्चन आया तो उसका करेक्ट आंसर होगा हमारा ROM. Firmware is installed in RAM, RAM, ROM, EPROM, ऐसे ऑप्शन आ सकते हैं, तो उसका करेक्ट आंसर होगा हमारा रोम, ठीक है। तो ई प्रोम जो रहता है उसमें भी हम लोग फर्मवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन ऑप्शन, लेकिन आपको रैम ऑप्शन चूज नहीं करना है ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is in M S Word the dimension of letter page size, ठीक है, लेटर पेज साइज का जो डायमेंशन क्या होगा, ये सेम क्वेश्चन हमने कोर्सेज के अंदर भी कराया गया प्रीवियसली भी 2023 के एग्जामिनेशन होने के पहले भी हम लोग ये आपको पढ़ा चुके हैं। 8.5 इंचेस बाय 11 इंचेस का ये लेटर साइज का डायमेंशन रहता है। इसी के साथ आपको ए फोर ए फाइव के डायमेंशन भी आपको पता होना जरूरी है। ओके, बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is hyperlink can be in, ठीक है, हाइपरलिंक किस में हो सकते हैं, हाइपरलिंक जो है पिक्चर्स में हो सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स में हो सकते हैं, टेक्स्ट में हो सकते हैं, बटन्स में होते हैं। हमने आपकी आपने कभी कभार हमारी ई बुक देखी होंगी तो हम लोग कहते हैं कि click here to subscribe the subscribe to the Capituts, या फिर click here to visit our website. तो ये क्या होते हैं, हाइपरलिंक होते हैं। तो हम लोग उसके अंदर पिक्चर्स के अंदर, डॉक्यूमेंट्स के अंदर, टेक्स्ट के अंदर, या फिर छोटे से आइकॉन्स या फिर बटन्स क्रिएट करके, जैसे अभी हमने ये बटन दिखाया है यूट्यूब का, उसके अंदर भी हम लोग इसको एम्बेड कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन के अंदर इंक्लूड हम लोग कर सकते हैं हाइपरलिंक। ओके, हाइपरलिंक का शॉर्टकट की क्या होता है, विंडोज वर्ड के अंदर, वो क्या होता है मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। Option A will be the correct answer in this case. और हमारे सेशन अगर आपको पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके सेशन को लाइक ज़रूर कीजिएगा गाइस, क्योंकि हमें इसी तरीके से मोटिवेशन चाहिए रहता है आपसे, सो that आपके लिए हम लोग time to time quality content create करते रहे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया था, what is the shortcut key of Microsoft PowerPoint for help option. Help option के लिए माइक्रोसॉफ्ट में कौन सी फंक्शन की का इस्तेमाल करते हैं या फिर कौन सी शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं, तो वो होती है गाइस एफ वन। एफ वन की ये कहाँ पे रहती है, इसको हम लोग कहते हैं फंक्शन की। टोटल बारह फंक्शन की रहते हैं एफ वन से लेके एफ ट्वेल्व तक, ठीक है। तो एफ वन जो रहती है जस्ट बिसाइड एस्केप की, ठीक है, लेफ्ट टॉप लेफ्ट जो रहता है हमारे कीबोर्ड का उसके जस्ट बाजू में रहती है गाइस। ये एक यूनिवर्सल शॉर्टकट की है for help, okay. Option A इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is a record of a column in DBMS, ठीक है। डीबीएमएस का फुल फॉर्म क्या होता है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ठीक है। जो रिकॉर्ड ऑफ कॉलम उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम लोग कहते हैं फील्ड गाइस, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। एंड रिकॉर्ड ऑफ रो, ठीक है, रिकॉर्ड ऑफ रो अगर पूछा गया तो उसको हम लोग कहते हैं ट्यूपल, ऑप्शन ए उस टाइम पे करेक्ट आंसर होगा। तो दोनों क्वेश्चन आपके एक केस में कवर करा देता हूँ, जरूर उसको मार्कअप करके जाइएगा। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which uh, keyboard shortcut key is used to switch to the next workbook window when more than one workbook windows open. एक से ज़्यादा वर्कबुक अगर आपका ओपन होगा एक्सेल के अंदर तो नेक्स्ट ऐसी कौन सी शॉर्टकट की हम लोग यूज़ करेंगे सो that हम लोग स्विच कर पाएंगे एक नेक्स्ट वर्कबुक में, तो वो रहेगा हमारे पास में control plus F six. Very very important की। इस तरीके से ही क्वेश्चन आईबीपीएस ने रिसेंटली लास्ट ईयर आपको पूछे गए थे, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। अगर आपको मिनिमाइज करना होगा करंट विंडो तो आप क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस एफ नाइन इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपको शॉर्टकट की पता होना जरूरी रहता है। क्लियर है? Option C will be the correct answer in this case. चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारे पास में, how many alphabets are in a hexadecimal number. अब आपको जो चार तरीके के हमारे पास में नंबर सिस्टम रहते हैं, binary, decimal, octal and hexa. तो हेक्सा में क्या रहता है कि इस नंबर्स भी रहते हैं जीरो से लेके नौ तक के एंड लेटर्स भी रहते हैं ए से लेके एफ तक के, ठीक है, A B C D E F, ठीक है। और इसका जो बेस रहता है ये रहता है हमारा बेस सिक्सटीन। तो जो कितने अल्फाबेट्स रहते हैं यहाँ पे, इसमें अल्फाबेट्स रहते हैं छः, ए से लेके एफ तक के। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा A B C D E F, okay. F जो सिग्निफाई करता है फिफ्टीन को करता है यूनिट नंबर से, ठीक है। Option D will be the correct answer in this case. चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Again very very important question, logic gate को तो आपको भूलना ही नहीं बिल्कुल गाइस। इनमें से कौन सा एक लॉजिक गेट नहीं है पूछा गया, तो हमारे पास में बेसिक लॉजिक गेट्स होते हैं जिसके आपको लिस्ट प्रोवाइड कर देता हूँ, OR, NOR, AND, NAND, XOR, XNOR, buffer and NOT. जिनमें से नैंड और नॉर ये यूनिवर्सल गेट कहलाए थे गाइस, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेकिन इन ऑप्शन में से जो नैट है ये ऐसा कोई भी हमारा एक लॉजिक गेट नहीं है, वैलिड लॉजिक गेट नहीं है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा option D which is NAT. ठीक है, बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which of the following is not a programming language. इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है? तो सोलारिस जो है इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। C, C plus plus, Java, COBOL, ठीक है, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस है। कोबोल ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहाँ यूज़ की जाती है? कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is octal number system का बेस क्या होता है, ये पूछा गया है। ठीक है, तो ऑक्टल नंबर सिस्टम का बेस होता है गाइस एट, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। ठीक है, जिसमें जो नंबर्स रहते हैं जीरो से लेके जीरो से लेके सेवन तक रहते हैं। ठीक है, option C will be the correct answer in this case. चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which shortcut key is used to align the text in a centre. चार तरीके के अलाइनमेंट रहती है वर्ड के अंदर। ठीक है, समझिएगा, एक तो रहता है लेफ्ट, एक तो रहता है राइट, एक तो रहता है जस्टिफाई, एक तो रहता है सेंटर। ओके, तो जो चार तरीके के शॉर्टकट कीज रहती है उसके लिए असाइन की, अगर हमारे पास में अलाइन टेक्स्ट करना होगा सेंटर में तो हम लोग कंट्रोल प्लस ई, ठीक है, कंट्रोल प्लस ई का शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अगर हमें जस्टिफाई करना होगा तो control plus J, right align करना होगा तो R, control plus R, and अगर हमें लेफ्ट अलाइन करना होगा तो कंट्रोल प्लस एल। ठीक है, ये चीज़ पता होनी चाहिए। ठीक है, कंट्रोल शॉर्टकट के साथ जो एल मतलब लेफ्ट, आर मतलब राइट, जे मतलब जस्टिफाई, एंड सेंटर का मतलब रहता है सी, ना कि सेंटर का मतलब सेंटर के लिए रहता है ई, ना कि सी, क्योंकि अगर आप कंट्रोल प्लस सी शॉर्टकट का इस्तेमाल करोगे तो it is for the copy. Clear है, it is use for the copy. Okay, option A will be the correct answer in this case. चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is what is the binary equivalent of a decimal value ten to the base ten. ठीक है, तो जो डेसिमल में है, अभी देखिए यहाँ पे जो बाइनरी इक्विवेलेंट पूछा गया तो हमें बेस इसका पता होना चाहिए। तो ये बेस टेन है, इसका मतलब क्या है, ये डेसिमल नंबर सिस्टम ये रेगुलर हमारा जो टेन नंबर है ये है। लेकिन अगर हमें इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना होगा तो हम लोग क्या करेंगे, वन जीरो वन जीरो इसका करेक्ट आंसर होगा। मैं आपको क्यों बता देता हूँ, ये जीरो जो रिप्रेजेंट करता है टू रेस्ट पावर जीरो के लिए, ठीक है, यहाँ पे टू रेस्ट पावर वन, ये टू रेस्ट पावर टू, ठीक है, and it is for a two raised power three. तो टू रेस्ट पावर थ्री मतलब होता है हमारा eight, and two raised power one होता है हमारा two, two plus eight plus two will be equals to ten. ये हमारा कन्वर्जन आता है। इसके लिए हमने स्पेशल सेशन प्रोवाइड करके रखा है गाइस, यूट्यूब पे जरूर जाके वॉच कीजिएगा, काफ़ी फायदेमंद रहेगा। ओके, क्लियर है यहाँ तक के ऑप्शन ई इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर guys. Question is NIC is a hardware component used to connect one computer to another computer in a network. What does the term NIC mean? NIC का फुल फॉर्म होता है network interface card. Okay, network interface card हम लोग इसको कहते हैं। ठीक है, बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which of the following statement is true to the context of watermark. Watermark से जुड़ा हुआ इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है करेक्ट है, ये हमें पूछा गया। तो ये वाटरमार्क जो रहता है गाइस, ये हमारा एक अवॉइड करता है, प्रिवेंट करता है copyright by putting the faded text behind to the content. तो ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे Capituts लिखा, तो ये फेडेड टेक्स्ट जो दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो ये कॉपीराइट को प्रिवेंट करने के लिए जनरली इस तरीके से फेडेड टेक्स्ट हमारा वर्ड के ऊपर या फिर हमारे टेक्स्ट के ऊपर ये लगाया जाता है। ठीक है, ऑप्शन सी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is Which tab is use to insert the picture in M S Word. इनमें से एम एस वर्ड में पिक्चर इंसर्ट करने के लिए कौन से टैब को इस्तेमाल करेंगे? इंसर्ट टैब। मैंने काफ़ी बार आपको कह चुका गाइस, इंसर्ट करने का मतलब क्या है? टेक्स्ट ऐड करना, आपको पिक्चर इंसर्ट करना होगा, कुछ थ्री डी मॉडल इंसर्ट करना होगा, तो ये सारे इंसर्ट टैब के अंदर से ही हम लोग कर सकते हैं। क्लियर है? बढ़ते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Again very very important question, इसको जरूर मार्क करके रखिएगा। I P V four class A का एड्रेस का जो है कौन सी रेंज है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा हमारा option C, zero dot zero dot zero dot zero से लेके one twenty seven dot two fifty five dot two fifty five dot two fifty five, ठीक है। तो ये आपकी जो है क्लास ए रेंज आपकी हो जाएगी। क्लियर है, ये ध्यान रखिएगा। तो आपको मैंने एक टेबल दिया गया इसको आपको क्लास रेंज जो है, क्लास जो है पांच अलग अलग class I P V four address के और A B C D E और उसी के साथ एड्रेस रेंज आपको मेंशन करके रखिए, जरूर ध्यान दीजिएगा। एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। एक ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था हमें कि इनमें से कौन सा एक वैलिड इंपैक्ट प्रिंटर नहीं है। अब देखिए दो तरीके के प्रिंटर्स रहते हैं, एक तो रहता है इंपैक्ट और एक रहता है नॉन इंपैक्ट। नॉन इंपैक्ट का मतलब क्या होता है कि पेपर के ऊपर कोई भी की स्ट्रोक्स, ठीक है, हार्ड प्रेशर ना लगाते हुए आपकी प्रिंटिंग हो जाती है। इंपैक्ट प्रिंटर में आपने देखा होगा पुराने स्टाइल में जो प्रिंटर्स हुआ करते थे, ठीक है, जहाँ पे जो है आपको आवाज़ आती थी खटखट जैसा, ठीक है, उस तरीके से जो इम्पैक्ट होता था पेपर के ऊपर, आप हम लोग कार्बन कॉपी का इस्तेमाल करते थे। उस केस में इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर इस तरीके से दो डिवीजन आ चुके हैं। ये अब मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया गया, ठीक है। जैसे कि डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर हो गया, ड्रम प्रिंटर हो गया, लाइन प्रिंटर हो गया, डेजी व्हील इसका एग्जाम्पल है। तो ये अर्ली एज के जो प्रिंटर होते हैं ये इम्पैक्ट प्रिंटर होते थे, ठीक है। लेकिन जैसे इंकजेट हो गया, लेजर प्रिंटर्स हो गए, ठीक है, और जो अभी रिसेंट के जो प्रिंटर्स हो गए, ठीक है, ये सारे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर आते हैं। तो इसमें से इसका करेक्ट आंसर होगा लेजर प्रिंटर। आपने इस तरीके से देखा होगा लेजर प्रिंटर जो है ये एक हमारे नॉन ये आ, हमारा नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर इंक्लूडेड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा it is not a valid impact printer, तो ये हमारा करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, ठीक है। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन is disk defragmenter ये कौन से टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर है? तो ये एक हमारा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर माना जाता है गाइस, ठीक है। जो फ्रैगमेंटेशन आता है इस तरीके से आप देख सकते हो, यहाँ पे रेड रेड कलर के लाइंस दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। बहुत बार क्या होता है जो हार्ड ड्राइव जब पुरानी हो जाती है तो वहाँ पे फ्रैगमेंटेशन जमा होना शुरू हो जाता है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो। तो उसके फ्रैगमेंटेशन को क्लियर करके हमें डिस्क स्पेस को यूटिलाइज कर सकते हैं, उसको इंप्रूव कर सकते हैं, उसको बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के कंसिडरेशन में आता है, ठीक है। जो डिस्क डीफ्रैगमेंटर है it is an utility software. Clear है? Option D will be the correct answer in this case. चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is Linux is a software is a type of dash operating system, ठीक है। तो जो लिनक्स है कि हमारा open source type of operating system है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is what is a shortcut key use to insert the page break in MS Word. ये तो बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है गाइस। अगर हमें पेज ब्रेक इंसर्ट करना होगा एमएस वर्ड के अंदर, कौन से शॉर्टकट का इस्तेमाल करेंगे? Control plus enter. Repeatedly times पूछा गया गाइस, ठीक है। या फिर अगर आप इंसर्ट टैब के अंदर पेज ब्रेक, पेजेस ग्रुप जो है वहां से भी आप पेज ब्रेक को इंसर्ट कर सकते हो, ठीक है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है।
एक चीज़ आपको मैं नोटिफाई करना चाहता हूँ गाइस। अब देखिए बहुत बार स्टूडेंट क्या कहते हैं कि सर हमारी थ्योरी और हमारी सारी चीज़ें पढ़ के हो चुकी, लेकिन हमें सिर्फ क्वेश्चन चाहिए कि जो एग्जामिनेशन में रिफ्लेक्ट हो सके। ऐसे हमें 500 और 1000 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा दो कि जो हम लोग पढ़ के एग्जामिनेशन में चले जाए और वहीं से हमारे 35 प्लस क्वेश्चन बन जाए। तो इसी का सोल्यूशन हमने आपके लिए प्रोवाइड किया है, एक ई बुक प्लस मॉक टेस्ट, ऐसे कॉम्बो कोर्स हमने लॉन्च किया गाइस। एक कोर्स के अंदर आपको ई बुक भी मिल जाएगी 1200 क्वेश्चन की, ठीक है, और उसको पढ़ने के बाद उसको सॉल्व करने के लिए एज अ प्रैक्टिस क्वेश्चन भी हमने प्रोवाइड किए सेम क्वेश्चन, सो that आप उसको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर सको। टोटल 12 मॉक टेस्ट है, तो इसको आप क्या कर सकते हो गाइस, इस लेटेस्ट पेड कोर्स के अंदर Capituts के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इस कंप्यूटर अवेयरनेस के e book plus mock test course को ज्वाइन करना होगा, ठीक है, और इसके लिए कूपन कोड लगाना होगा कॉम सिक्सटी, ठीक है। जैसे आपकी एग्जामिनेशन हो जाती है गाइस वैसे आपका कूपन कोड हट जाएगा, इसलिए आपको बताना चाहता हूँ इसको ज़रूर ज्वाइन करके इसका फ़ायदा उठाएगा, क्योंकि जो आपको सॉल्यूशन चाहिए था, ठीक है, कि हमें सर मैक्सिमम क्वेश्चन चाहिए एग्जामिनेशन को प्रिपेयर करने के लिए, ये सभी हमने इसके अंदर इंक्लूड करके रखे, ठीक है। अभी तक के जितने भी कॉम्प्रिहेंसिव है, ऐसा नहीं कि हमने सिर्फ बाय डिफॉल्ट जो भी रेगुलर क्वेश्चन रहते वो भी हमने इंक्लूड करा दिए जो एग्जामिनेशन में नहीं बनते। एक एक क्वेश्चन जो है एग्जामिनेशन में पूछा गया है गाइस, ठीक है। वैसे तो हम लोग 5000 प्लस क्वेश्चन की ई बुक भी दे सकते हैं, लेकिन it is not a useful. जो हमने टू द पॉइंट और रिफाइंड क्वेश्चन दिए वही आपको प्रिपेयर करके जाने होंगे। इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा, काफ़ी फायदेमंद रहेगा आपके एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। कंटिन्यू करते हुए हमारे क्वेश्चन को। क्वेश्चन है हमारे पास में, which key can be used to start presentation from the beginning in a PowerPoint. PowerPoint में अगर हमें बिगिनिंग से प्रेजेंटेशन शुरू करना होगा तो हम लोग F5 इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करते हैं। अगर करंट स्लाइड से अगर आपको प्ले करना होगा तो आप क्या करोगे, शिफ्ट प्लस F5 इस शॉर्टकट की का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो दोनों शॉर्टकट की पता होनी चाहिए, या फिर आप स्लाइड शो के जो टैब है, ठीक है, उसमें से करंट या फिर बिगिनिंग से इसको सिलेक्ट कर सकते हो। अब आपको यहाँ पे एक चीज़ नोटिस दिखाई दे रही होगी गाइस, ये जो डिफॉल्ट फाइल नेम है एक पीपीटी का, ठीक है, वो क्या है, प्रेजेंटेशन 1। तो ये भी ध्यान में रखिएगा। जिससे मैंने आपको एक्सेल का बताया, डॉक्यूमेंट का बताया और पावर पॉइंट का बताया। तो एक कोई भी स्टूडेंट होगा आप में से तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, तीनों के जो डिफॉल्ट नेम है कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा जो मैंने बताया, सो that बाकी स्टूडेंट्स को भी इसकी हेल्प हो सके, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाता है गाइस। और अगर आप यहाँ तक सेशन देख रहे हो गाइस और ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपको समझ में आ रहे हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग काफ़ी मोटिवेटेड रहते हैं एक एक आपके सब्सक्रिप्शन से, ठीक है। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। साइटेशन ग्रुप कौन से टैब के अंदर आता है? एमएस वर्ड के अंदर, तो वो हमारे रेफरेंस टैब के अंदर आता है। It comes under the reference tab, ठीक है। रेफरेंस टैब के अंदर वो साइटेशन ग्रुप जो है वो हमारा इंक्लूड आता है, citation and bibliography, okay. Option E will be the correct answer in this case. चलिए बढ़ते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की और एक क्वेश्चन और पूछा गया था रिसेंटली, जो चैट जीपीटी है, ठीक है, एक छोटा सा टास्क दे रहा हूँ, चैट जीपीटी का फुल फॉर्म मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। तो चैट जीपीटी, चैट जीपीटी जो है कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ करती है? ये natural language processing technology use करते हैं फॉर their AI processing, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, PNG और गिफ ये क्या होता है? ये एक हमारे इमेजेस के फॉर्मेट है ठीक है, जैसे पीएनजी हो गया, गिफ हो गया, ठीक है, एंड जेपेग हो गया, ठीक है। अभी एसवीजी ये भी एक हमारे इमेज का फॉर्मेट होता है जिसको हम लोग कहते हैं स्केलेबल वेक्टर ग्राफिक्स, ठीक है, वो आता है। एंड अभी वेब पी करके भी गूगल ने नया लॉन्च किया है, तो ये आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। This PNG and GIFs are all are images, ठीक है। गिफ का फुल फॉर्म क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ। चलिए बढ़ते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is what is the size of a MAC address. MAC address का साइज क्या होता है? वो होता है 48 बिट्स का। मैक का फुल फॉर्म क्या होता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा अगेन आपको, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन is fastest memory क्या होती है कंप्यूटर में, ठीक है। सबसे बच्चे बहुत बार क्या होता है इसमें से रैम आंसर मार्क करके आते हैं जो कि गलत हो जाता है, ठीक है। कैशे मेमोरी जो रहती है सबसे फास्टेस्ट मेमोरी रहती है और काफ़ी स्मॉल मेमोरी रहती है। ये हाई स्पीड डेटा ट्रांसमिशन करने के लिए यूजफुल होती है। जो टेम्परेचर इंस्टेंटेनियस जो टाइम टू टाइम हमारा सीपीयू के द्वारा डिमांड की जाती है मेमोरी है, ये फुलफिल किया जाती है कैशे मेमोरी के द्वारा। इसकी साइज़ क्या होती है मुझे ज़रूर बताइए, जीबी में होती है, केबी में होती है, एमबी में होती है, या फिर साइज़ की रेंज क्या होती है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is word wrap feature ये क्या करता है? वर्ड रैप फीचर क्या करता है? ऑटोमेटिकली मूव करता है टेक्स्ट to the, to the next line when necessary, ठीक है। मतलब आपने देखा होगा इस तरीके से बॉक्स में अगर आपने लिखा, ठीक है, यहाँ पे अगर आपका टेक्स्ट खत्म हो गया तो यहाँ से चालू होगा, लेकिन अगर आपने इसको एक्सटेंड किया तो यह टेक्स्ट जो है ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, it automatically move the text to the next line when the necessary, जिसको हम लोग कहते हैं वर्ड रैप, ठीक है। ये वर्ड में भी काफ़ी यूज होता है ना, एक्सेल में भी यूज होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हुए हमारे क्वेश्चन की ओर। Question is what will be the full form of GIF. अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले पूछा था गिफ का फुल फॉर्म होता है ग्राफिकल ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट। अब आपको सिर्फ गिफ का फॉर्मेट, ये फुल फॉर्म ध्यान में रखना है, इतना ही नहीं होगा, जी का, आई का, एफ का, ऐसे भी इंडिविजुअल भी आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सो बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is which of the following operating system provides the immediate and accurate response within the allocated time constraint, ठीक है। तो जो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो हमें इमीडिएट और एक्यूरेट रिस्पांस प्रोवाइड करते हैं within allocated time constraint, ठीक है। जैसे रेलवे ट्रेन बुकिंग हो गया उस टाइम में वो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम के वे ऊपर ही वो वर्क करता है, ठीक है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाता है। चलिए बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Question is A dash is a self-replicating virus that does not alter files but reside in active memory and duplicates itself. जो वायरस खुद को डुप्लीकेट करता है, अगर ये टर्मिनोलॉजीज आपको दिखे तो आपको आंख बंद करके वर्म ये आंसर मार्क कर देना है। ऑप्शन डी इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाता है गाइस, ठीक है। ये 40 क्वेश्चन पूछे गए थे गाइस 2023 के अंदर, इसी के अकॉर्डिंगली आपको प्रिपेयर करना होगा। अगर आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कीजिएगा, जहाँ आपको हम लोग डेली रीजनिंग एंड क्वांट्स के प्रैक्टिस क्वेश्चन प्रोवाइड करते हैं। एंड इस कोर्स को जरूर ज्वाइन कीजिएगा गाइस, 5 से 6 दिनों के अंदर ही आपके काफ़ी कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाएगा। C A seventy five coupon code को लगा के आप इसको सिर्फ फोर नाइनटी नाइन रुपीज़ में ज्वाइन कर सकते हो। हमने फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ इसको ऑफ दिया है for a primary launch, okay.
एंड अगर आपको रीजनिंग के कोर्सेज को ज्वाइन करना होगा तो आर फिफ्टी इस कूपन कोड को यूज़ करके ज्वाइन कर सकते हो। एंड क्वांट्स के ज्वाइन करना होगा तो एफ टी फिफ्टी ये कूपन कोड अभी भी एक्टिव है गाइस। एंड अगर आपको सुपर बैंकिंग कोर्स ज्वाइन करना होगा तो आप तीनों भी preparation quants, reasoning and English की प्रिपरेशन इस हमारे सुपर बैंकिंग कोर्स से आप कर सकते हो, ठीक है। कोई भी रिक्वायरमेंट आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे Capituts के एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। रिसेंट सेशन को देखने के लिए यहाँ पे आप इसको क्लिक करके इसको वॉच कर सकते हो। Telegram चैनल से कनेक्टेड रहिएगा so that time to time important update आपको मिलते रहे। सो गाइस, मिलते भी हमारे नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching this session. Have a nice day.